अगले बरस यानी 2022 में यूपी में विधानसभा चुनाव होने हैं। इस चुनाव की आहट पाकर सूबे में चाचा भतीजे यानी शिवपाल और अखिलेश यादव गठबंधन के फिराक में थे। सीटों के बंटवारे को लेकर दोनों में कई दफा गुफ्तगू भी हुई, मगर बात नहीं बन पाई। शायद यही वजह है कि चाचा और भतीजे दोनों ने अलग अलग राहें पकड़ ली। तभी तो सोमवार को प्रसपा के सुप्रीमो शिवपाल सिंह यादव ने मथुरा के बांके बिहारी मंदिर के दर्शन कर सामाजिक परिवर्तन यात्रा, तो सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष पूर्व सीएम अखिलेश यादव ने कानपुर से विजय रथ यात्रा का आगाज कर अपने अपने संदेशों के साथ जनता के बीच पहुंच गए हैं। शिवपाल सिंह के रथ पर कांग्रेसी नेता आचार्य प्रमोद कृष्णन के सवार होने से कांग्रेस को बड़ा झटका लगा है। कभी समाजवादी पार्टी में शिवपाल सिंह की तूती बोलती थी, ऐसा हो भी क्यों ना, इनके सगे बड़े भाई पूर्व मुख्यमंत्री मुलायम सिंह यादव पार्टी सुप्रीमो जो थे, दोनों के बीच इतने अच्छे ताल्लुकात थे। जब भी उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी सत्ता में आई तो सरकार में उन्हें दूसरे नंबर पर तरजीह मिली। वर्ष 2012 में हुए असेंबली चुनाव में सपा प्रचंड बहुमत के साथ यूपी की सत्ता में आई थी। उस वक्त पूर्व सीएम मुलायम ने अपने बेटे को कुर्सी पर बिठाया था, लेकिन पता नहीं किसी की नजर लग गई कि समाजवादी घराने में फूट पड़ गई। नौबत ये हुई कि अखिलेश ने अपने पिता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष मुलायम को पदच्युत कर समाजवादी पार्टी पर कब्जा कर लिया। फिर क्या कि खुद को बेइज्जत महसूस करते हुए मुलायम के भाई शिवपाल सिंह यादव ने समाजवादी से अलग अपनी पार्टी बना ली। यही नहीं, 2017 में हुए चुनाव में अखिलेश और शिवपाल ने अलग अलग चुनाव लड़ा। नतीजन भाजपा ने इसका फायदा उठाते हुए चारों खाने चित कर दोनों को यूपी की सत्ता में रुखसत कर दिया और यूपी में सिरमौर बन गई। अब अगले बरस यानी 2022 में यूपी में असेंबली चुनाव होने हैं, लिहाजा सत्ता में वापसी करने के लिए प्रसपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष शिवपाल सिंह यादव चाहते थे कि वो और उनका भतीजा अखिलेश छोटे दलों से गठबंधन कर मिलकर चुनाव लड़ें, इसलिए उन्होंने अखिलेश को प्रपोजल भी भेजा था। इस पर दोनों के बीच कई दौर में गहन मंत्रणा चली, मगर सीटों के बंटवारे पर सहमति नहीं बन पाई, जिस कारण शिवपाल और अखिलेश की राहें जुदा हो गई। नतीजन अब प्रसपा के शिवपाल और सपा के मुखिया अखिलेश अपनी अपनी यात्राओं के संग यूपी मथने को निकल पड़े हैं। मंगलवार को प्रसपा के शिवपाल सिंह यादव ने मथुरा के बांके बिहारी मंदिर में बांके बिहारी का पूजन अर्चन किया और शंखनाद के जरिए सामाजिक परिवर्तन यात्रा का श्री गणेश किया।
यात्रा में उनके रथ पर शिवपाल के साथ कांग्रेसी नेता आचार्य प्रमोद कृष्णन भी नजर आए। इससे कांग्रेस को बड़ा झटका लगा है। उधर समाजवादी पार्टी के अखिलेश यादव ने कानपुर से समाजवादी विजय रथ का आगाज किया। यहां पर अखिलेश ने नोटबंदी के समय जन्मे खजांची से हरी झंडी दिखवाकर समाजवादी विजय रथ यात्रा का शंखनाद किया। यात्रा के रवाना होने से पहले पूर्व सीएम अखिलेश यादव ने मोदी योगी पर जमकर हमला बोलते हुए उन्हें कटघरे में खड़ा किया। कहा कि डबल इंजन की सरकार सभी मोर्चे पर विफल रही। पेट्रोल और डीजल, घरेलू गैस के दाम आसमान छू रहे हैं। इससे जनता महंगाई से जूझ रही है। चाचा भतीजे द्वारा अलग अलग यात्राएं निकाले जाने के बाद से अब चुनाव में दोनों में गठबंधन की संभावनाएं शून्य हो गई हैं। इससे लगता नहीं है कि इस चुनाव में चाचा भतीजे एक संग आएंगे, क्योंकि शिवपाल ने प्रदेश के जिलों में अपने कैंडिडेट उतारने की कवायद भी शुरू कर दी है। इस चुनाव में प्रसपा के संग छोटे दल यानी ओवैसी, भीम आर्मी सेना, जनसत्ता दल, लोकतांत्रिक पार्टी आने को आतुर हैं। वहीं प्रसपा के शिवपाल सिंह यादव के प्रति सत्ताई भाजपा पहले से ही नरम है। ये बात किसी से छिपी नहीं है। ऐसे में ये छोटे दल क्या गुल खिलाएंगे, इसे लेकर सभी की निगाहें टिकी हैं।